तो hey guys again welcome to our channel. बात करने वाले हैं आज के ट्रेड के बारे में। आज के जो भी ट्रेड किए थे उन ट्रेड के पीछे के क्या लॉजिक था, क्या मेरा माइंडसेट था, क्या मेरी साइकोलॉजी थी और आज के दिन क्या मेरा प्रॉफिट रहा, क्या मेरा लॉस हुआ और दोस्तों कितना यहाँ पर मैंने प्रॉफिट किया है, उसके पीछे का क्या रीज़न था। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी लर्निंग मिलने वाली है इस वीडियो के ज़रिए, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे अगर आप लर्निंग लोगे तभी आप अर्निंग कर पाओगे। अगर अर्निंग पर ही फोकस करोगे तो आप आसानी से मार्केट में टिक नहीं पाओगे और ना ही मार्केट से कुछ पैसा अपने घर लेके जाने वाले हो। तो यहाँ पर लर्निंग के लिए आए हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों Nifty का चार्ट लगा रखा है और Nifty का फाइव मिनट का चार्ट लगा रखा है। मैंने Nifty के फाइव मिनट के चार्ट के ऊपर ही यहाँ पर मैं ट्रेड करता हूँ और आपको भी मैं रिकमेंड करता हूँ कि फाइव मिनट के चार्ट के ऊपर ही आप भी ट्रेड कीजिएगा, अदरवाइज़ कोई भी चार्ट को फोकस में मत कीजिएगा। कंफर्मेशन के लिए कभी-कभी आप फिफ्टी मिनट का चार्ट भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई भी ट्रेड करना है आपको तो फाइव मिनट के चार्ट के ऊपर ही ट्रेड कीजिएगा। आज के दिन देखेंगे मार्केट गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपनिंग के बाद दोस्तों जब तक बजट की स्पीच स्टार्ट नहीं हुई तब तक देखेंगे एक रेंज के अंदर ही बना रहा मार्केट, एक रेंज के अंदर ही बना रहा। उसके बाद दोस्तों जैसे स्पीड स्पीच चली तो यहाँ पर मार्केट अपसाइड में निकला है। जब भी मार्केट में बजट आता है तब भी बजट आता है तब मार्केट दोस्तों फर्स्ट हाफ के अंदर अपसाइड निकलता है या फिर किसी डाउन साइड, किसी किसी मार्केट में आपको डाउन साइड भी देखने को मिलेगा। बट आज के दिन अपसाइड में निकला, यानी कि यहाँ से ब्रेकआउट हुआ। ये सिंपल सी आपको ये ट्रेड देखने को मिल गई होगी। यहाँ से अगर कोई ट्रेड लेता है तो यहाँ से आराम से आपको अच्छा प्रॉफिट मिल गया। बट यहाँ पर कॉल को मैंने इग्नोर किया क्योंकि मेरा माइंडसेट कॉल के लिए रेडी नहीं था। उससे पहले यहाँ पर मैं आपको प्रॉफिट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आज के दिन का जो प्रॉफिट है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर प्लस में मेरा प्रॉफिट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, जो कि दोस्तों सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट हुआ है यहाँ पर मेरे को अठारह हज़ार की पुट के अंदर चालीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ है और मेरे को सत्रह हज़ार आठ सौ पचास की पुट में छब्बीस हज़ार प्लस का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ। टोटल यहाँ पर सिक्सटी सेवन थाउजेंड प्लस यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अब ये प्रॉफिट मत देखिए आप, ओनली ऑन लर्निंग देखिए कि इन प्रॉफिट के पीछे क्या मेरी साइकोलॉजी थी, क्या मेरा लर्निंग पॉइंट था। यहाँ पर जब स्पीच चल रही थी रही थी लगभग तो आपको ये अपसाइड का मोमेंटम मिल चुका था। और दोस्तों ये जो ट्रेड लिए थे मैंने बारह बजे के बाद के ट्रेड लिए थे और बारह बजे बाद देखेंगे ये अठारह हज़ार के आसपास आया था। मार्केट यहाँ से ट्रैवल करके अठारह हज़ार के आसपास आया, लगभग 200 पॉइंट यहाँ पर ट्रैवल किया मार्केट और काफ़ी अच्छा यहाँ पर मोमेंटम दे दुआ दे चुका था ऑलरेडी अपसाइड में। तो अठारह हज़ार को ब्रेक करना इम्पॉसिबल था यहाँ पर और ओ आई भी काफ़ी ज़्यादा थी अठारह हज़ार के ऊपर, कॉल राइटर भी काफ़ी ज़्यादा थे, तो मार्केट को ऊपर कैसे जाने देंगे, कैसे ये ब्रेकआउट होगा। तो उसी को देखते हुए मेरी जो जो साइकोलॉजी था, मेरा जो माइंडसेट था वो पूरा फिक्स था। मैंने इस जगह पे अपना पहला पुट लेना स्टार्ट किया। उसके बाद दोस्तों अठारह हज़ार के आसपास गया, फिर अठारह हज़ार की पुट मैंने यहाँ पर बाई करी थी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे वन वे आपको यहाँ पर डाउन साइड का कंटिन्यू मोमेंटम मिला, बट यहाँ पर मैंने क्वांटिटी कम रखी थी और अपनी रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करते हुए यहाँ पर मैंने ट्रेड किया था और यहाँ पर टॉप के ऊपर मैंने यहाँ पर पुट को सेल किया था और यहाँ पर मेरे को एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। मेरा जो टारगेट था वो इस स्विंग के आसपास था, इसके आसपास ही था, तो यहाँ पर मैं इस कैंडल के आसपास एग्जिट कर दिया था। ज़्यादा बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहता था मैं, जो भी प्रॉफिट है उस प्रॉफिट को इस लेवल के आसपास लेके आया और जो भी प्रॉफिट था वो मैंने बुक किया। अगर मैं ट्रेलिंग एसएल यूज़ करता तो आज के दिन लगभग यहाँ पर मेरे को जो मेरी क्वांटिटी उस हिसाब से अगर देखे जाएँ तो थ्री लाख प्लस के यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिलता था। बट यहाँ पर मैंने अपनी रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो किया और अपने जो मैनेजमेंट था, अपना जो चीज़ें मैं फॉलो करता हूँ उन चीज़ों को फॉलो किया, तो मैंने यहाँ पर अपनी जो क्वांटिटी थी एग्जिट कर दी थी। बट ये कंटिन्यू ये डाउन साइड में रहा और मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला है। तो आज के दिन दो ट्रेड किए, दोनों ट्रेड एक साथ ट्रेड किए थे और दोनों में यही लॉजिक था मेरा कि मार्केट ऑलरेडी काफ़ी अप साइड में निकल चुका है और 18,000 के आसपास गया मार्केट और यहाँ पर मैंने पुट लगाना स्टार्ट कर दी। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों की साइकोलॉजी क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों की साइकोलॉजी ये होती है कि मार्केट में बजट आया तो बजट में क्या होगा कि मार्केट अपसाइड गया है तो ये कंटिन्यू 18,000 को भी ब्रेक करके कंटिन्यू अपसाइड में चलेगा। बट यहाँ पर जो कॉल के प्रीमियम थे आज के दिन भी देखा होगा कॉल के प्रीमियम काफ़ी हाई चल रहे थे, जबकि पुट के प्रीमियम बहुत ही लो हो चुके थे और आज के दिन एक्सपायरी नहीं है, कल के दिन एक्सपायरी है। तो दोस्तों इसी रीज़न को आप अगर माइंड में रखेंगे और अपने जो ट्रेडिंग सेटअप है उसके साथ अगर कॉल अप करके चलाएंगे तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा, क्योंकि कॉल का प्रीमियम खाएंगे और आई अठारह हज़ार एक साइकोलॉजी लेवल था, इस साइकोलॉजी लेवल के आसपास से ही मार्केट को गिरना था, तो यहीं से मार्केट गिरा और यहाँ पर रैली आपको देखने को मिली मार्केट, जहाँ पर मार्केट ने पॉजिटिव ओपनिंग दी और नेगेटिव यहाँ पर क्लोज हुआ आज के दिन। तो आज के दिन का प्रॉफिट है यहाँ पर मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, दो पोजीशन है, सिक्सटी सेवन थाउजेंड प्लस के प्रॉफिट है और भी कोई ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिला है। और यहाँ पर आज की कैपिटल भी जो मैंने यूज़ की थी I think one lakh से वन एक लाख पचास हज़ार के आसपास ही मैंने यहाँ पर कैपिटल यूज़ की थी, इससे ज़्यादा कैपिटल को मैंने यूज़ नहीं की थी और सिक्सटी सेवन थाउजेंड प्लस का यहाँ पर प्रॉफिट देख, देखने को मिल रहा है। अब इस प्रॉफिट को देख के आप ऐसा नहीं कि प्रॉफिट पे फोकस करें, यहाँ पर मेरा साइकोलॉजी समझिए, साइकोलॉजी यही थी कि यहाँ पर ये लेवल अठारह हज़ार का लेवल एक साइकोलॉजी लेवल था, उसके बाद मार्केट ऑलरेडी ट्रैवल कर चुका था, तो यहाँ से ओ आई को देखा अठारह हज़ार पर कॉल राइटर काफ़ी ज़्यादा थे, पुट राइटर कम थे, तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कॉल पुट को लगा दी थी और यहाँ पर पुट के अंदर अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला है। तो ये सिंपल सी साइकोलॉजी थी और ये मार्केट में हर किसी को नहीं दिखता है, क्योंकि जब मार्केट में बजट आया हो या फिर कोई भी एडिशनल आपको अपसाइड का मूव मिल रहा हो तो काफ़ी ज़्यादा लोग प्रिपेयर क्या करते हैं, यहाँ पर मार्केट अपसाइड जाएगा, यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा, फिर मैं यहाँ पर अगर ये ब्रेकआउट देगा तो यहाँ पर मैं कॉल लूँगा। यहाँ पर क्या करते हैं लोग, चलता रहता है ये 18,000 अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पर सडनली जो बड़ी कैंडल स्पाइक कैंडल बनती है उस कैंडल के अंदर ही वो कॉल ले लेते हैं और वो कैंडल सडनली अपसाइड 18,000 के ऊपर सस्टेन नहीं होती है, वो इन्वर्टेड हैमर बना देती है और फिर उसको कंटिन्यू करती है डाउन साइड की तरफ। बट ऐसा सिनेरियो नहीं बना यहाँ पर और यहाँ पर जैसे नेगेटिव कैंडल फॉर्म होना स्टार्ट हुई और यहाँ पर मैंने 18,000 की कॉल भी लगा ली थी। तो यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला मेरे लिए। बजट डे के लिए ये जो प्रॉफिट हुआ ये मेरे अब फर्स्ट बजट टाइम में इतना प्रॉफिट हुआ, क्योंकि मैंने पिछले जो दो बजट में ट्रेड किया था उसमें मेरे को ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ और एक, एक बजट टाइम में जब फर्स्ट ईयर था उस टाइम में मेरे को लॉस हुआ था। तो यहाँ पर बजट डे के अंदर आप प्रॉफिट करता है वो बड़ा ट्रेडर होता है, क्योंकि बजट डे में जनरली काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल था। आज के दिन Nifty Bank Nifty काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल थी। Nifty 600 पॉइंट का मोमेंटम दिया अप एंड डाउन में करके, और दोस्तों Bank Nifty ने पच्चीस सौ पॉइंट का यहाँ पर मोमेंटम दिया। तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम दोनों ने दिया और काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको प्रॉफिट देखने को मिला है। तो इस वीडियो से कोई लर्निंग मिली है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, और आपकी कोई भी क्वेरी हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मेरे को। और ये वीडियो ओनली ऑन लर्निंग के लिए है, इसको देखकर आप मोटिवेट होकर अपनी क्वांटिटी को या अपनी रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करना बिल्कुल ना भूलें। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं आपको मैं हर वीडियो के अंदर बताता हूँ, वो चीज़ें ये हैं यहाँ पर कि आप अपनी रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो कीजिए, अपने मैनेजमेंट को सुधारिए और अपनी मनी को मैनेज कीजिए। उसके साथ साथ अपनी साइकोलॉजी को स्ट्रॉन्ग कीजिए, अपने माइंडसेट को स्ट्रॉन्ग कीजिए और अपने गुद्दे को थोड़ा दमदार बनाइए कि आपको लॉस देखकर भागना ना हो। लॉस अगर आपका चल रहा है उसको देखिए और रिलैक्स रखिए माइंड को कि यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, अगर ये लॉस चल रहा है तो यह लेवल है, यहाँ पर ओ आई देखिए, सारी चीज़ें को ऑब्जर्व करिए, उसके बाद यहाँ पर ट्रेड कीजिए और लॉस को अपने लेवल्स के ऊपर कट करना भी आपको ही होगा। ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूँ तो आप लॉस को लेके बैठे रहे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, लेवल्स के ऊपर ट्रेड करना है। ओके, बाकी इस वीडियो से कोई लर्निंग मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much.